अगर आपकी फ़ोन पर internet ऑन नहीं हो रहा है या फिर आपकी यूट्यूब हो, Play Store हो, इसमें नो इंटरनेट कनेक्शन दिखा रहा है या फिर यूट्यूब Play Store आपकी नहीं चल रहा है, तो इसका जो प्रॉब्लम है इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना दिखाऊंगा सबसे आसान तरीके से। यहाँ पर देख सकते हो मेरा जो Play Store है यहाँ पर नो इंटरनेट कनेक्शन दिखा रहा है, चल नहीं रहा है। मेरा जो यूट्यूब है, यूट्यूब भी यहाँ पर वर्क नहीं कर रहा है, देख सकते हो यहाँ पर। तो ये जो प्रॉब्लम है इसको किस तरीके से ठीक कर पाओगे मैं आपको दिखाऊंगा सबसे आसान तरीके से। वीडियो को कहीं पर भी स्किप मत करना, पूरा वीडियो की स्टेप बाय स्टेप देखना। इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए मैं आपको तीन तरीके बताऊंगा जो आप स्टेप बाय स्टेप मेरा वीडियो को फॉलो करना, ठीक है। तो सबसे पहले काम कर लेना, मेरा जो वीडियो है इसको सेव कर लेना या फिर इसकी जो लिंक है वीडियो के, यूट्यूब वीडियो की लिंक है, इसको कॉपी करके कहीं व्हाट्सएप पर पेस्ट करके रखना। तो जो पहला तरीका है, सबसे पहले आप लोग अपना फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ कर देना। स्विच ऑफ करने के बाद आपकी जो सिम है इसको बाहर निकालना, फ़ोन से फ़ोन से सिम को बाहर निकाल लेना। निकालने के बाद फिर से आपको सिम को फ़ोन के अंदर डालना है। सिम कार्ड को फ़ोन के अंदर डालने के बाद फ़ोन को ऑन कर लेना। फ़ोन को ऑन करने के बाद आपकी internet को ऑन करके देखना, अगर internet चल रहा है तो ठीक है, अगर नहीं चल रहा है तो मैं जो स्टेप बताऊंगा अभी, तो आपकी जो internet का प्रॉब्लम है हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगा। तो सबसे पहले आप अपना सेटिंग्स के अंदर आ जाना। आने के बाद सिम कार्ड mobile data इस ऑप्शन के अंदर आ जाना। आने के बाद जिस सिम कार्ड में आपकी मोबाइल रिचार्ज है, मतलब internet रिचार्ज है जिस सिम कार्ड पर, उसी सिम कार्ड का अंदर आ जाना। मेरे यहाँ पर सिम वन के अंदर है तो सिम वन के अंदर मैं यहाँ पर आ जाऊँगा। आने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन देख सकते हो, एक्सेस पॉइंट नेम, इस ऑप्शन के अंदर आपकी सारे काम को करना है। तो ये ऑप्शन अगर आपको नहीं मिल रहा है तो आप नॉर्मल जाके आपकी सेटिंग्स के अंदर जाओ, जाके यहाँ पर सर्च करके भी इसको ढूंढ सकते हो। ज़्यादातर फ़ोन पर आपको सिम कार्ड इन्फॉर्मेशन या फिर mobile data इसके अंदर देखने को मिल जाएगा, ये एक्सेस पॉइंट ऑप्शन। तो आप लोग अपने एक्सेस पॉइंट ऑप्शन के अंदर आ जाना है। आने के बाद आपको ऊपर थ्री डॉट या फिर टू डॉट या फिर आपको डायरेक्ट आपको रीसेट आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो उसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पर मेरा टू डॉट के अंदर मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पर रीसेट मेरा ऑप्शन आ रहा है। तो मैं इसके अंदर जैसे ही क्लिक करूँगा तो आपकी जो सिम कार्ड है उसका एक सेटिंग यहाँ पर ऑटोमेटिकली आ जाएगा। तो मेरा यहाँ का जियो का सिम कार्ड है तो यहाँ पर जियो का सेटिंग आ गया। आपकी एयरटेल का होगा तो एयरटेल का सेटिंग आ जाएगा, अगर आपकी वोडाफोन का होगा तो वोडाफोन का जो सेटिंग है ये आ जाएगा यहाँ पर। अगर आपकी फ़ोन पर रीसेट करने के बाद भी ऑप्शन नहीं आ रहा है या फिर आपकी रीसेट नहीं हो रहा है तो और एक काम कर सकते हो आप। आप ऊपर देख सकते हो यहाँ पर जो प्लस की बटन है इसके ऊपर क्लिक कर देना, या फिर यहाँ पर आपको नया न्यू ए पी एन नाम से एक आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इसके ऊपर क्लिक कर देना। फिर आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा कुछ इस तरीके से। अभी मेरी बात को आप लोग ध्यान से सुनना, ठीक है। तो आपकी फ़ोन पर अगर जियो की सिम कार्ड है तो आप दूसरी कोई फ़ोन लेना जिसमें जियो का सिम कार्ड है, उसके अंदर जो एक्सेस पॉइंट है, ए पी एन है, इसके अंदर आप लोग जाना। जाने के बाद जो सेटिंग है जियो के सिम की जो सेटिंग्स है वो देख देख के यहाँ पर जो नया पेज आपने ओपन किया है इसके अंदर देख देख के आप टाइप कर लेना सारे। अगर आपकी एयरटेल के सिम कार्ड है तो एयरटेल ए पी एन के अंदर चले जाना, वहाँ पर एयरटेल ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, उसके अंदर जाके देख देख के आप यहाँ पर जो नया पेज क्रिएट कर रहे हो ए पी एन की, यहाँ पर देख देख के टाइप कर लेना।
फिर इसको सेव कर दो। सेव करने के बाद internet को ऑन कर लो। ऑन करने के बाद आपकी यूट्यूब हो, Play Store हो, देखो ठीक ठाक से वर्क करना स्टार्ट हो जाएगा। तो अभी देख सकते हो मेरा internet ऑन हो गया यहाँ पर, और मैं अगर अपना यूट्यूब को ओपन करूँगा तो यहाँ पर internet कनेक्शन आ गया, देख सकते हो। तो अभी यूट्यूब पर मैं कुछ भी देख सकते हो या सर्च कर सकते हो। मेरा यूट्यूब पर internet चालू हो गया, मतलब यूट्यूब ठीक ठाक से मेरा काम करना स्टार्ट कर दिया। अगर मैं Play Store को ओपन करूँगा, Play Store को अगर मैं ट्राई अगेन करूँगा तो Play Store पर Play Store भी मेरा यहाँ पर ठीक ठाक से वर्क कर रहा है, देख सकते हो यहाँ पर। तो इस तरीके से आप लोग अपना प्रॉब्लम को सॉल्व कर लेना। इसके बाद भी अगर आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम होता है तो मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताना। आप लोग अपना कीमती टाइम बर्बाद करके मेरी इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप लोगों का बहुत ही बहुत ही धन्यवाद।